हेलो दोस्तों, Myastroguide में आपका स्वागत है। Learn astrology in five minutes में आज हम बात करेंगे वायु तत्व की राशियों के बारे में जिनमें एयर एलिमेंट होता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको डिस्क्लेमर दे लेता हूं कि अगर कोई भी आपको हमारा नाम लेकर के कोई कंसल्टेशन फी के लिए बोलता है तो प्लीज आप उनकी बातों में ना आए, क्योंकि हमारे चैनल से किसी भी प्रकार की कोई कंसल्टेशन फी किसी से नहीं ली जाती है। इस चैनल का एकमात्र जो पर्पस है वो लोगों को नॉलेज को, आपके नॉलेज को इंक्रीज करना है तथा आप लोगों की हेल्प करना है। इसीलिए किसी भी प्रकार की कंसल्टेशन जो है हमारे यहाँ पे फ्री है। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि वायु तत्व की राशियां कौन कौन सी होती हैं। तो तीन नंबर की राशि जिसे हम मिथुन बोलते हैं, इंग्लिश में जेमिनी। सात नंबर की राशि जिसे हम तुला बोलते हैं, इंग्लिश में लिब्रा। और ग्यारह नंबर की राशि जिसे हम कुंभ बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं एक्वेरियस। ये तीनों की तीनों राशियां जो हैं ये वायु तत्व की राशियां हैं। याद रखने का सिंपल तरीका है, थ्री प्लस उसमें फोर करोगे तो सेवन, प्लस उसमें फोर करोगे तो इलेवन। तो ये तीन सात ग्यारह ये जो राशियां हैं ये वायु तत्व की राशियां हैं। अब इन राशियों में वायु तत्व होने के कारण ऐसे लोग इमेजिनेटिव होते हैं, प्रोएक्टिव होते हैं, दूर का विजन होता है, बड़ी सोच रखते हैं, दूर की सोच रखने वाले होते हैं तथा ऐसे लोग जो है ना बहुत ज्यादा क्रिएटिव होते हैं और इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में बहुत ज्यादा विश्वास रखते हैं। तो तीनों राशियों का जो एयर एलिमेंट है वो डिफरेंट तरीके से काम करता है। तो चलिए एक एक करके हम बात कर लेते हैं। पहले बात करते हैं मिथुन राशि की, जिसे हम जेमिनी बोलते हैं। देखिए मिथुन राशि वाले लोगों में क्रिएटिविटी बहुत अधिक होती है, इमेजिनेशन पावर जो कल्पना शक्ति है वो बहुत ज्यादा होती है, लेकिन वो कल्पना शक्ति जो है ना वो स्टेबल नहीं रहती है। वो कभी ऊपर रहेगी कभी नीचे रहेगी, कभी अपने आप को बहुत बड़ा समझेंगे, कभी अपने आप को बहुत छोटा फील करेंगे ये लोग। इनको जो है ना इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना बहुत अच्छा लगता है। कोई भी इंफॉर्मेशन हो, चाहे वो प्रोफेशनली कोई इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हो या पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हो, लेकिन इनको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, दूसरों की बातों को जानना, दूसरे के विचारों को जानना, इनको जो है बहुत ही अच्छा लगता है। और कई बार तो ऐसा होता है कि ये अपना काम निकलवाने के लिए दूसरे को ना चने के झाड़ पे चढ़ा देते हैं, दूसरे को इतना ऊपर चढ़ा देंगे कि उसको पूछो ही मत, और अपना मतलब उससे निकलवा लेते हैं। और कई बार जो है अगर बुध खराब हुआ तो थोड़ा सा धोखा देने में भी ये पीछे नहीं हटते। अगर किसी को चीट भी करना हो ना तब भी इनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन बुध अगर खराब होगा तो ऐसे लोग जो है ना वो एग्जीक्यूशन में थोड़ा सा वीक रहते हैं, मतलब एग्जीक्यूट करने में चीजों को ना थोड़ा सा वीक रहते हैं। लेकिन ऐसे लोग सबसे बना के रखते हैं, सबके साथ मिलके रहते हैं, क्योंकि फ्लेक्सिबल राशि है तो सबके साथ इनका उठना बैठना सबके साथ रहेगा। आपकी फैमिली में अगर कोई मिथुन लगना वाला है या मिथुन राशि वाला है तो आप उसके व्यवहार को देखिए, वो आपकी फैमिली में सबसे बात करता होगा, सबसे उसकी बातचीत रहेगी, भले आपकी हो ना हो। कर लेते हैं दोस्तों बात तुला राशि या तुला लगन वालों के लिए। तो देखिए तुला लगन वाले भी बहुत इमेजिनेटिव होते हैं, लेकिन ये ख्याली पुलाव बनाते चलेंगे, बड़ी बड़ी बातें करेंगे, बड़ी बड़ी चीजों के बारे में बोलेंगे। इनके पास आइडियाज जो है ना एक से बढ़ के एक आइडियाज आपको इनके पास मिल जाएगा, लेकिन इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है एग्जीक्यूशन करना। उन आइडियाज पे इंप्लीमेंट बहुत कम कर पाते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि ये आइडिया देते हैं, उससे लोग आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन ये वहीं के वहीं रह जाएंगे। तो इसीलिए ऐसे लोगों को अगर किसी कोई ऐसे लोग अगर कोई आइडिया देना या कोई सलाह देने का काम करें तो इनको बहुत सक्सेस मिलती है, क्योंकि इनका अपना एग्जीक्यूशन नहीं होता है। इनके आइडियाज को चुरा के लोग आगे बढ़ते हैं, वो अलग बात है। इनके पास खुद के आइडियाज तो होते ही हैं, लेकिन अगर इनके पास आप कोई आइडिया लेके जाओगे ना तो ये कभी उसको मना नहीं करेंगे, कभी सामने वालों को मना नहीं करेंगे, बल्कि ये उसको और ज़्यादा जो है मोटिवेट करेंगे। ऐसे लोग जो हैं दूसरों को बहुत मोटिवेशन देते हैं, दूसरों को बहुत सपने दिखाते हैं और इनकी बताई गई बातों से लोग जो है ना काफ़ी ज़्यादा अपनी लाइफ में ग्रो करते हैं, मतलब दूसरों को अच्छी अच्छी चीज़ें बताएंगे। ऐसे लोग जो है हमेशा नॉलेज शेयर करेंगे, अपना नॉलेज कभी भी छिपाते नहीं है। ऐसे लोगों के पास अगर थोड़ा सा भी नॉलेज है ना तो ये आपको आगे आके बताएंगे कि आप इस तरह से काम कर रही है, क्योंकि वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, क्लियर कट होते हैं, किसी के प्रति मैल नहीं रखते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। देखिए कुंभ राशि वाले लोग भी इमेजिनेटिव होते हैं, लेकिन उतने नहीं जितना कि मिथुन और तुला राशि वाले होते हैं। ये जितनी उतनी ही इमेजिनेशन करेंगे, उसके बाद उस पर इमीडिएटली जो है वो एग्जीक्यूशन करेंगे। इस इमेजिनेशन में एक ठहराव है, इसमें एक धैर्य है। तो ये जो भी इमेजिनेशन करेंगे ना, जितनी भी इनकी कल्पना शक्ति होती होगी, इनकी जो कल्पना शक्ति होगी उसका एक दायरा होगा और इसमें सबसे ज्यादा एग्जीक्यूशन होगा। तो इसीलिए ऐसे लोग बहुत ज्यादा देखा है हमने आर्टिस्टिक नेचर के होते हैं, जो कि सोचने के साथ साथ उस पर एग्जीक्यूट करना भी जानते हैं। ये लोग बहुत मेहनती होते हैं और अपने जितने भी इनके प्लान होते हैं, जितनी भी इनकी प्लानिंग होती है, जो कुछ भी इन्होंने सोचा होता है उसको एग्जीक्यूट करने में, उस पर वर्क करने में विश्वास रखते हैं, केवल सोचने में विश्वास नहीं रखते हैं ये। और जो कोई भी सपना इन्होंने देखा होता है ना, उसको पूरा करके ही दम लेते हैं। जब तक वो सपना पूरा नहीं हो जाता, ये पूरी शिद्दत, पूरी डिटर्मिनेशन के साथ लगे रहते हैं, क्योंकि इनको पता होता है कि बिना मेहनत किए हुए लाइफ में कुछ नहीं मिलता, हर चीज की इंसान को कीमत चुकानी पड़ती है। इस तरह की इनकी मेंटेलिटी होती है, इस तरह का इनका विजन होता है। तो ये था मेरा वीडियो जो कि वायु तत्व की राशियों के बारे में। अगर आप भी अपने नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी या पामिस्ट्री सीखना चाहते हैं, तो बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी मेरी वीडियो की। और अगर नहीं तो आप जो है अंगूठा दिखा के भी जा सकते हो, मतलब लाइक करके भी जा सकते हैं। Thank you.